पुलिस की रिमान पर खुलेंगे कई राज देवांगत बसपाब इधायक राजुपाल हत्याकांड के गवार है उमेश पाल और उसके दो सरकारी गनर की प्रयाग राज में गोली मार कर हत्या कर दी गई पुलिस और एष्टी अब इस केस की जाश कर रही है दिन्द हाडे हुए सत्याकांड में एक के बाद एक लगातार कई हुला से हो रही है सुमार को मामली की सुनवाई करते हुए सी जे एम कोट ने पुलिस द्वारा दी कई रिमान अर्जिस वीकार कर ली थी इसके बाद आज मंगलवार को पुलिस गिरफतार किये गए पांचो आरोपियों को पुस्ताज के लिए रिमान पर लेने के लिए प्रयाग राज जेल पहुँची पांचो गिरफतार आरोपियों, अर्शल कट्रा, नियाज एमद, मुहम्मद सजग, कैश एमद और राकिस कुमार को पुलिस का स्टडी रिमान में ले जा रही है मंगलवार को रिमान पर लेने से पहले पुलिस सभी आरोपियों का मेडिकल कराएगी, फिर अपने साथ ले जाएगी रिमान के दोरान होने वाली पुस्ताज में एक वकील भी मौजुद रहेगा कोट ने पुलिस को निर्देश दिये हैं कि पुस्ताज के दोरान आरोपियों के साथ टॉर्चर या थर डिग्री का इस्तिमाल नहीं किया जाएगी